सबसे पहली बात तो है कि अपने जिस्म को गर्म रखें, ठीक है। जिस्म को गर्म रखेंगे और लाजमी थोड़ा सा ऐसे कपड़े पहने जो आपके पैर से लेके पूरे जिस्म को वार्म रखे, गर्म रखे, ठीक है। एक तो लाजमी ये है। और रात को सोने से पहले बहुत ज़्यादा नहीं, चार पाँच कतरे या दस कतरे ऑलिव ऑयल हाथ में लें, दोनों हाथ में मसलें और पूरे जिस्म पर लगाकर कपड़े पहने और सो जाएं, ठीक है। और नहाने के बाद लाजमी ये अमल ज़रूर करें कि आपने दस पंद्रह कतरे जो है ना ज़ैतून के तेल के, वो आपने उसमें हाथ में रब करना है और नहाने के फ़ौरन बाद गीले जिस्म पर, पूरे जिस्म पर इसको आपने लगा लेना है। और जब भी नहाएं, एक दिन में नहाएं, दो दिन में नहाएं, आपने लाजमी एक अमल ज़रूर करना है। और उन लोगों को भी करना चाहिए कि जिनके जिस्म में करंट बहुत ज़्यादा चलता है। आपने देखा होगा कड़क कड़क सी आवाज़ आ रही होती है सर्दियों के ज़माने में, उन लोगों के लिए भी बेहतरीन है। और जिन लोगों का जिस्म बहुत ज़्यादा ड्राई होता है या जिस्म में चूटियाँ सी चल रही होती हैं, उनके लिए भी बेस्ट है, ठीक है। तो हल्का सा ज़ैतून का तेल दस पंद्रह कतरे हाथ में लगाया, गीले जिस्म पर लगा लिया आपने, उसके बाद आपने खुश्क कर लिया नहाने के फ़ौरन बाद। एक दिन बाद नहाएं, दस दिन बाद नहाएं, जब भी नहा रहे हो तो ये अमल ज़रूर करें, ठीक है। इंशाअल्लाह आपको उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तीसरी चीज़ ये मसल्स के लिए सिंगाड़ा बहुत अच्छी चीज़ है। तो आपने सफ़ेद मूसली, सिंगाड़ा और चॉप चीनी, सफ़ेद मूसली, सिंगाड़ा और चॉप चीनी, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर पाउडर बना लें पचास पचास ग्राम। एक चाय का चम्मच एक कप नीम गर्म दूध के साथ सुबह निहार मुँह और एक चाय का चम्मच नीम गर्म दूध के साथ रात खाने से एक घंटे पहले, दो टाइम इंशाल्लाह इस्तेमाल करें तो ये मसल्स का मसला भी हल हो जाएगा। और ये जो मैंने आपको बताया है कि जिन लोगों का मसल का मसला रहता है वो रात को हल्का सा ऑयल जिस्म पे लगाकर, बहुत ज़्यादा नहीं, दस पंद्रह कतरे पूरे हाथ पे मलें और पूरे जिस्म पे लगाएं। लगाने के बाद या नहाने के बाद लगा लें, तो इस तरह से आपके पूरे जिस्म में फैल जाएगा ये और ये आपको सेव करेगा, गार्ड करेगा और इंशाल्लाह ये आपके जो जिस्म में ठंड की वजह से भी बाद लोगों के ये मसला होता है और इंशाल्लाह ये आपके जिस्म का जो खुश्की का या चूटियाँ जो चलती हैं ना, वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी।